Hey friends welcome to your channel Bindaas study sorry मैं बहुत दिन बाद वीडियो बना रही हूँ, ठीक है? और आप लोगों को बहुत नाराज़गी होगी I am so sorry और आप लोगों ने जिस जिस टॉपिक पे मुझे बोला है उसके लिए मैं कंटिन्यू फटाफट आप लोगों के वीडियोस अपलोड कर दूँगी, ठीक है? और साथ ही आप लोग का एग्ज़ाम बहुत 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 पास है तो आपने जितना भी पढ़ लिया, अब उसको वहाँ पे फुल स्टॉप लगाइए और कुछ नया मत पढ़िएगा, बस रिवाइज करिए, ठीक है? क्योंकि अगर आपने रिवीजन नहीं किया और आपने सब कुछ पढ़ भी डाला तो कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। एनीवेज हम आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। तो आज का टॉपिक ऐसा कोई टॉपिक नहीं है, बस मैंने एक किताब आप लोग को बोली थी पढ़ने को शायद, और अगर नहीं बोली थी तभी बोल देती हूँ, ये घटना चक्र है, ठीक है। 2015 का आ, मतलब सॉल्व पेपर है और इसमें बहुत सारे क्वेश्चन पेपर्स होते हैं। बेसिकली ये असिस्टेंट प्रोफेसर या पीसीएस के क्वेश्चन इसमें आते हैं, ठीक है, यूपी पीसीएस के या उत्तराखंड के, जिस भी स्टेट का ये हो उसके उसके इसमें पेपर, मतलब बहुत सारे स्टेट के इसमें पेपर मेंशन है। तो ये अभी तो आपके पास पढ़ने का टाइम नहीं है, क्योंकि अगर अगर आपने कुछ नया उठाया ना तो आपको दिक्कत हो जाएगी। तो आर्कियोलॉजी के सवाल इसमें बड़े सही सही से हैं, तो मैं आपको इसमें से कुछ सवाल बता देती हूँ, क्योंकि मैं इसको नोट डाउन करती फिर बताती तो ज़्यादा बेवकूफ़ी नज़र आती मुझे। तो मैंने आप देखा इसमें कुछ सवाल इतने सही हैं, तो जितने आर्कियोलॉजी के हैं वो मैं आपको कवर करा देती हूँ। जैसे इस टॉपिक का नाम ही है प्राचीन भारत का इतिहास, ठीक है, और ये बोल रहे हैं कि पाषाण काल। तो जैसे क्वेश्चन पूछा है कि कोपेनहेगन संग्रहालय की सामग्री से पाषाण, कांस्य और लौह युग का त्रियुगी विभाजन किया था, किसने किया था? तो ये थे आपके थॉमसन ने, ठीक है। फिर यहाँ इसकी व्याख्या दी हुई है कि डेनमार्क के कोपेनहेगन संग्रहालय की सामग्री के आधार पर पाषाण, कांस्य युग, लौह युग का त्रियुगी विभाजन 1820 में पुरातात्विक क्रिश्चियन जगनसन थॉमसन ने किया था, ठीक है ना। दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं, उत्खनित प्रमाणों के अनुसार पशुपालन का प्रारंभ कब हुआ था? तो हमको पता है वो है मध्य पाषाण काल, यानी कि मेसोलिथिक पीरियड। मध्य पाषाण के अंतिम चरण में पशुपालन के साक्ष्य प्राप्त होने लगते हैं। ऐसे पशुपालन के जो साक्ष्य वो हमें आदमगढ़ यानी, यानी कि आदमगढ़ होशंगाबाद के मध्य प्रदेश में है तथा बागोर जो कि भीलवाड़ा जिला राजस्थान में है वहां से मिले हैं। मध्य पाषाणिक प्रसंग में पशुपालन के प्रमाण जहां मिले वह स्थान है आदमगढ़, हमने ऊपर देखा ना। निम्नलिखित में से किस स्थल से हड्डी के उपकरण प्राप्त हुए हैं? ठीक है, वो है महदहा, ठीक है। मध्य पाषाण कालीन महदहा उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ जिले में स्थित है, से बड़ी मात्रा में हड्डी व सींग निर्मित उपकरण प्राप्त हुए हैं। जी आर शर्मा द्वारा महदहा में तीन क्षेत्रों का उल्लेख है, जो है झील क्षेत्र, ठीक है, मतलब इसका जो उत्खनन है वो जी आर शर्मा ने कराया है, ये ध्यान रखिएगा।
संकुल क्षेत्र एवं कब्रिस्तान निवास क्षेत्र में बटा था। बूचड़खाना संकुल क्षेत्र से ही हड्डी, सींग निर्मित उपकरण एवं आभूषण से आभूषण बड़े पैमाने पर पाए गए हैं। डॉक्टर जय नारायण पांडे द्वारा लिखित पुस्तक पुरातत्व पुरातत्व विमर्श में महदहा, सराय, नहर, राय और दमदमा तीनों ही स्थल से हड्डी व उपकरण एवं आभूषण पाए जाने का उल्लेख है। ये तीनों साइट्स कहाँ है? यूपी में है। हड्डी से निर्मित आभूषण भारत में मध्य पाषाण काल के संदर्भ में प्राप्त हुए हैं तो मदहा से, ठीक है, हमने ना देखा। तो ध्यान रखिएगा, सराय नहर राय, महदहा और दमदमा, ये तीनों आपकी कौन सी साइट है? ये मेसोलिथिक पीरियड की साइट है, ठीक है। खाद्यान्नों की कृषि सर्वप्रथम प्रारंभ हुई, कब हुई? नवपाषाण काल में। खाद्यान्नों का उत्पादन सर्वप्रथम नवपाषाण काल में हुआ, यही वो समय है जब मनुष्य कृषि कर्म से परिचित हुआ। नवपाषाण काल में ही जौ एवं गेहूँ की वन्य किस्म की खेती को खेती योग्य बनाया गया। मतलब पहले जो गेहूँ और जौ की जो मतलब किस्में मिलती वो जंगली थी, फिर उनको खेती योग्य बनाया गया, जिसमें कृषि जन्य गेहूँ का उद्भव हुआ। भारतीय उपमहाद्वीप में कोलडीहा तथा मेहरगढ़ दो नवपाषाणिक पाषाणिक ग्राम बस्तियाँ थी, जहाँ चावल एवं गेहूँ के स्पष्ट प्रमाण मिलते हैं। पहले जो कोल्डिहवा है, वहाँ से सबसे प्राचीनतम चावल के प्रमाण मिलते थे, लेकिन उसके बाद जब लहुरा देव ढूंढ लिया गया, ठीक है, जो कि गोरखपुर के आसपास कहीं है, तो वहाँ से सबसे प्राचीनतम चावल के प्रमाण मिलते हैं, ठीक है, जो कि यहाँ मेंशन नहीं है, लेकिन अब यहाँ पे लहुरा देव आ जाएगा, ठीक है, कोल्डिहवा उसके बाद आएगा, किसके लिए? चावल के प्राचीनतम प्रमाण के लिए। भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ से मिलता है? तो ये आपकी नर्मदा घाटी है। मतलब इससे ज्यादा ओल्ड जो आ, कहते हैं ना जीवाश्म है मानव का, वो कहीं से नहीं मिलता। भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य मध्य प्रदेश के पश्चिमी नर्मदा क्षेत्र में मिला है। इसकी खोज 1982 में की गई थी। मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज कौन सा था? मतलब सबसे पहले मानव ने कौन सा अनाज प्रयुक्त किया था? वो था आपका जौ। सबसे पहले उसने क्या अपनी डाइट में शामिल किया, मतलब सबसे ज्यादा सबसे पहले उसने क्या खाना शुरू किया, वो था जौ। अब इसकी व्याख्या देख लेते हैं। आधुनिक मानव समाज द्वारा मुख्य रूप से आठ खाद्यान्न अनाजों का उपयोग किया गया है। कौन कौन सा? जौ, गेहूँ, चावल, मक्का, बाजरा, सोरघम, राई एवं जई। अनाजों के पौधों पौधे विभिन्न क्षेत्रों में जंगली घास के रूप में विद्यमान थे, जिन्हें बीजों के रूप से रूप में मानव ने उगाया। अलग अलग क्षेत्र में अलग अलग समय पर। वैश्विक दृष्टि से देखा जाए तो सर्वप्रथम जौ यानी जो बार्ली है उसका आठ हजार ईसा पूर्व के निकट मतलब जो है नियर ईस्ट यानी भूमध्य सागर एवं ईरान के मध्य स्थित पश्चिमी एशिया देश में मानव द्वारा उगाया गया। सबसे पुराना प्रमाण कहाँ से मिलता है? यहीं से मिलता है, आठ हजार ईसा पूर्व का। बाद में लगभग इन्हीं क्षेत्रों में आठ हजार ईसा पूर्व के आसपास वीट है यानी जो गेहूँ है वो मानव द्वारा उगाया जाना लगा, ठीक है।
उसका और जो तीसरा खाद्यान्न है वो कौन सा है? वो है मानव ने लगभग सात हज़ार ईसा पूर्व के आसपास चीन के यांगजी नदी की घाटी में पहली बार चावल उगाया, ठीक है? लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया कि लहुरा देव अब इस टाइम सबसे एंशियंट चावल उगाने का प्रमाण देता है पूरे वर्ल्ड में तो अब यहाँ पे आप ये सात हज़ार के बजाय जिसकी डेटिंग आठ हज़ार से नौ हज़ार जाती है और अब अब ये जगह लहुरा देव हो जाएगी। मक्का मध्य एवं दक्षिणी अमेरिकी क्षेत्र में लगभग छह हज़ार ईसा पूर्व में उगाया गया। इसका प्रथम साक्ष्य मैक्सिको में पाया गया है, ठीक है? बाजरा पाँच हज़ार पाँच सौ ईसा पूर्व में चीन में, सोरघम पाँच हज़ार ईसा पूर्व में पूर्वी अफ्रीका में, राई पाँच हज़ार ईसा पूर्व में दक्षिणी पूर्व एशिया में एवं जई तेईस सौ ईसा पूर्व में यूरोप में सर्वप्रथम मानव द्वारा उगाया गया, ठीक है? नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। उस स्थल का नाम बताइए जहाँ से प्राचीनतम स्थायी जी, जीवन के प्रमाण मिले हैं। तो कहाँ से मिले हैं? मेहरगढ़ से। ये सात स्टेज में मिलता है, ध्यान रखिएगा यहाँ से, ठीक है, सात स्टेज मतलब आ, मतलब सात अलग अलग स्टेज के यहाँ पे एविडेंस मिलते हैं। दिए गए विकल्पों में प्राचीनतम स्थायी जीवन के प्रमाण सर्वप्रथम बलूचिस्तान में कक्षी मैदानी स्थित मेहरगढ़ से मिले हैं, जिसकी प्रमाणिक तिथि सातवीं शताब्दी यानी कि सात हज़ार ईसा पूर्व है। जबकि किले गुल मोहम्मद एवं कालीबंगा की प्राचीनतम तिथि कहाँ तक जाती है? चार हज़ार ईसा पूर्व, ये आपकी किले गुल मोहम्मद की और पैंतीस सौ ईसा पूर्व ये आपकी कालीबंगा की है। धौलावीरा हड़प्पाकालीन नगर है मतलब चूँकि धौलावीरा का भी एक ज़िक्र था ना यहाँ पे तो बस उसने बता दिया कि धौलावीरा भी एक नगर है। भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं कहाँ से? लहुरादेव से। नवीनतम खोजों के आधार पर भारतीय उपमहाद्वीप में प्राचीनतम कृषि साक्ष्य वाला स्थल उत्तर प्रदेश में संत कबीर नगर ज़िले में स्थित लहुरादेव है। यहाँ से 8000 ईसा पूर्व से 9000 ईसा पूर्व के मध्य चावल के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। उल्लेखनीय कि इस नवीनतम खोजों के पूर्व भारतीय उपमहाद्वीप में प्राचीनतम कृषि साक्ष्य वाला क्षेत्र था मेहरगढ़, यानी कि जो पाकिस्तान के बलूचिस्तान में है, और वहाँ से गेहूँ के साक्ष्य मिलते हैं सात हज़ार ईसा पूर्व के। जबकि प्राचीनतम चावल के साक्ष्य वाला स्थान था कोल्डिहवा, जो कि इलाहाबाद ज़िले में बेलन नदी के तट पर स्थित है, और उसकी डेटिंग थी छह हज़ार पाँच सौ ईसा पूर्व, ठीक है? माना जाता है ठीक है, ये माना जाता था। उपरोक्त संदर्भों में अब यदि विकल्प लहुरा देव रहता है तो मतलब आपको लहुरा देव ही मानना, अगर लहुरा देव नहीं है तब आप अगर इंडिया के संदर्भ में पूछा जाएगा तब आप मारेंगे कोल्डिहवा, और वर्ल्ड में पूछा जाएगा तो आप मारेंगे यांग यांगजी नदी चाइना, ठीक है? और अगर लहुरा देव ऑप्शन है तो पूरे वर्ल्ड और इंडिया दोनों के संदर्भ में लहुरा देव ही ऑप्शन में होगा प्राचीनतम चावल के साक्ष्य के लिए। भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं तो मैंने आपको बता दिया मेहरगढ़ से।
क्योंकि यहाँ पे आपका लहुरा देव तो था नहीं ऑप्शन में। भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? मेहरगढ़ से। सेम सेम क्वेश्चन है, लेकिन कभी मेंस में पूछा गया है दो हज़ार सात में, कभी दस में, लेकिन चूंकि ये क्वेश्चन बहुत अच्छे थे इसलिए मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। निम्नलिखित में से किसको चालकोलिथिक युग भी कहा जाता है? तो ताम्र पाषाण युग को चालकोलिथिक युग भी कहा जाता है। ताम्र पाषाण युग को चालकोलिथिक युग भी कहा जाता है। जिन संस्कृतियों जिन संस्कृतियों में तांबे के औजार के साथ पत्थर के बने हुए उपकरणों का प्रचलन मिलता है उन्हें ताम्र पाषाणी संस्कृतियां कहा जाता है। मतलब तांबे के औजार भी प्रयुक्त हुए और पत्थर यानी स्टोन के भी प्रयुक्त हुए, इसलिए उनको चालकोलिथिक एज बोलते हैं ऐसे युग को जहां दोनों के औजार साथ साथ प्रयोग का हमें प्रमाण मिलता है। निम्न में से किस एक पुरास्थल से पाषाण संस्कृति से लेकर हड़प्पा सभ्यता तक के सांस्कृतिक अवशेष प्राप्त हुए? तो ऐसा कौन सा है? ऐसा मेहरगढ़ है। मैंने आपको बताया ना, ये सेवन स्टेज में यहाँ पे सांस्कृतिक प्रमाण हमें मिलते हैं। बलूचिस्तान पाकिस्तान में स्थित, मतलब अब बलूचिस्तान पाकिस्तान वाला एरिया मान लीजिए, अब तो ये इंडिया का पार्ट नहीं, पहले इंडिया का पार्ट था। स्थित पुरास्थल मेहरगढ़ में पाषाण संस्कृति से लेकर हड़प्पा सभ्यता तक के सांस्कृतिक अवशेष प्राप्त हुए हैं। और ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी बहुत जल्दी जल्दी, लेकिन अभी चूंकि वीडियो बड़ी होती जा रही है तो फिर वो अपलोड करने में प्रॉब्लम करेगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपका कोई सवाल हो, कोई क्वेरी हो तो मुझे लिख भेजिएगा। और thank you so much कि आपके कमेंट बड़े पॉजिटिव होते हैं। फिर मिलते हैं जल्दी ही एक लेक्चर के साथ। पढ़ते रहिए, खुश रहिए। See you then, bye.